बच्चों, इस RAMRAJI inter college Narayanpur, Pritampur, Hirapur, Ambedkar Nagar में आप सभी लोगों का स्वागत है। कल आप कक्षा सात के विज्ञान में ऊष्मा के अंतर्गत पढ़े कि धातुओं में ऊष्मा का स्थानांतरण चालन विधि द्वारा होता है, ठीक है ना। यानी कि धातु जो है ऊष्मा की सुचालक वस्तु है। आज आप पढ़ेंगे कि जल तथा वायु ऊष्मा के कुचालक हैं, तब इन पदार्थों में ऊष्मा का स्थानांतरण कैसे होता है, इसका हम पता लगाने के लिए एक प्रयोग द्वारा जानेंगे। तो एक आपको जो सामग्री लेनी है आप देख लीजिए। गोल पेदे वाला एक फ्लास्क लीजिए। यदि फ्लास्क उपलब्ध ना हो तो बीकर भी लिया जा सकता है। तो गोल पेदे वाला एक फ्लास्क लीजिए। यहाँ देखिए एक गोल पेदे वाला फ्लास्क है, ठीक है ना। इसकी जगह पे आप बीकर भी ले सकते हो। इसे दो तिहाई जल से भरिए। इसको किसी तिपाई, यानी कि तिपाई का मतलब होता है जिसमें तीन स्टैंड लगे हों, तीन पैर हों, ऐसा स्टैंड जिसमें तीन पैर हों, स्टूल की तरह, उसको हम तिपाई बोलते हैं, ठीक है ना। तिपाई पर रखिए अथवा फ्लास्क को रखने का कोई ऐसा प्रबंध कीजिए जिससे कि आप इसके नीचे एक मोमबत्ती रखकर इसे गर्म कर सकें। अगर आपके पास तिपाई ना हो तो दूसरे तरीके से भी रख के आप नीचे जल को गर्म कर सके, ऐसा कोई सिस्टम करना है, ठीक है ना। फ्लास्क में जल के स्थिर होने की प्रतीक्षा कीजिए। अब एक एस्ट्रा की सहायता से फ्लास्क के पेदे पर पोटेशियम परमैंगनेट का एक क्रिस्टल धीरे धीरे रखिए। अब क्रिस्टल के ठीक नीचे मोमबत्ती जलाकर गर्म कीजिए। तो यहाँ पर देखिए फ्लास्क पे एक जो है क्रिस्टल रखा गया है, यहाँ पे देखिए एक क्रिस्टल रखा गया है और अब उसको हम, वो कैसा क्रिस्टल है, पोटेशियम पर मैग्नेट, ठीक है ना। अब अपने प्रेक्षणों को नोटबुक में लिखिए तथा जो कुछ आपने देखा उसका चित्र भी बनाइए। जब जल को गर्म करते हैं तो ज्वाला के पास जल गर्म हो जाता है। गर्म जल ऊपर उठता है। इस गर्म जल के आसपास का ठंडा जल उसका स्थान जो है लेने के लिए आ जाता है। यानी कि जब हम गर्म करते हैं तो गर्म जल जो है, यानी पेदी के जो अगल बगल है, वो जल गर्म होके ऊपर की तरफ उठता है और जो ठंडा हो जल होता है वो उसका स्थान आके ले लेता है, ठीक है ना। फिर यह जल भी गर्म होकर ऊपर उठता है तथा आसपास के जल फिर इसके स्थान पर आ जाते हैं। यह प्रक्रिया तब तक चलती रहती है जब तक कि सारा जल गर्म ना हो जाए। ऊष्मा स्थानांतरण के इस विधि को हम संवहन कहते हैं। ऊष्मा स्थानांतरण के इस विधि को हम संवहन विधि कहते हैं। तो जल जो गर्म होता है किस विधि द्वारा होता है? संवहन विधि द्वारा। जैसे आसपास के जो जल गर्म होते हैं ऊपर की तरफ उठते हैं, और जब ऊपर की तरफ उठते हैं तो जो ठंडे जल होते हैं उनका स्थान ले लेते हैं, ठीक है ना। जैसे फिर वो जल गर्म हो गए तो वो भी ऊपर की तरफ उठते हैं, ठंडे जल आके स्थान ले लेते हैं। यह प्रक्रिया तब तब तक चलती है जब तक कि पूरा जल गर्म ना हो जाए। तो ऊष्मा स्थानांतरण के इस विधि को हम संवहन विधि कहते हैं। बच्चों तो ये स्पष्ट हो गया। अब दूसरे दूसरा है, आपने जल को देख लिया कि ऊष्मा की ये कुचालक थी, कैसे गर्म होती संवहन विधि के द्वारा। अब वायु को भी देख लीजिए, वायु में ऊष्मा का स्थानांतरण किस प्रकार होता है, धुआँ किस दिशा में जाता है, ये ऐसे प्रश्न हैं जिनका उत्तर हम दे रहे हैं, ठीक है ना। ऊष्मा स्रोत के पास की वायु गर्म होकर ऊपर उठती जाती है, इस प्रकार यह वायु भी गर्म हो जाती है और यह प्रक्रिया क्या होती है, चलती रहती है। तो अभी आपने क्रियाकलाप चार दशमलव नौ ये देखिए देखा है, ये चार दशमलव नौ है, ऊष्मा जो है जल जो है ऊष्मा में संवहन विधि द्वारा तो गर्म हो रहा है, ठीक है ना। तो आगे आप लिखिए, देख लीजिए, एक मोमबत्ती जलाइए, अपने एक हाथ से ज्वाला के ऊपर तथा दूसरे हाथ को ज्वाला के पास माने बगल में रखिए। इस तरीके से मोमबत्ती जलाइए, अपने एक हाथ को ज्वाला के ऊपर और एक हाथ बगल में, तो ये ऊपर रखा हुआ, ये बगल में रखा हुआ, ये मोमबत्ती जल रही है, ठीक है ना। ये क्रियाकलाप आपको करना है। क्या आपके दोनों हाथ समान गर्मी का अनुभव करते हैं? यदि नहीं तो कौन सा हाथ अधिक गर्म अनुभव करता है और ऐसा क्यों? तो यहाँ पर देखिए दिया है, एक सावधानी है कि अगर आप ऐसा घर पे आप करते हैं तो अपने हाथों को ज्वाला से सुरक्षित दूरी पर रखिए जिससे आपके हाथ जले ना, ठीक है ना। तो ऐसा क्यों? ध्यान दीजिए कि ऊपर की ओर, ऊपर की ओर की वायु संवहन द्वारा गर्म होती है, इसलिए ज्वाला से ऊपर का हाथ गर्मी का अनुभव करता है तथा जो बगल का हाथ है, पार्श्व का हाथ है, वो वायु संवहन द्वारा गर्म नहीं हो पाती, इसलिए यह वायु लौ के ऊपर ही वायु जैसी गर्म नहीं लगती। तो जाहिर सी बात है, संवहन विधि के द्वारा ऊपर का जो हाथ है वो गर्म हो जाता है और पास का हाथ उतना गर्म नहीं होता है। अब यहाँ पे देख लीजिए, समुद्री समीर और स्थलीय समीर या थल समीर में ठीक यही सिस्टम होता है संवहन विधि के द्वारा ही। तो आप देख लीजिए, तटीय क्षेत्रों में रहने वाले लोग, तटीय मतलब समुद्र के किनारे, ठीक है ना, रहने वाले लोग एक मनोरंजक परिघटना का अनुभव करते हैं। दिन के समय स्थल यानी कि धरती या थल जल की अपेक्षा शीघ्र गर्म हो जाता है, जल की अपेक्षा शीघ्र गर्म हो जाता है। स्थल के ऊपर की वायु गर्म होकर ऊपर उठती है, इसका स्थान लेने के लिए समुद्र की ओर से ठंडी वायु स्थल की ओर बहती है, ठीक है ना। चक्र को पूरा करने के लिए स्थल की ओर से गर्म वायु समुद्र की ओर और समुद्र से ठंडी वायु स्थल की ओर चलती है। तो समुद्र की ओर से आने वाली वायु को समुद्री समीर और स्थल की तरफ से चलने वाली वायु समुद्र की तरफ चलने वाली वायु को स्थलीय समीर कहते हैं, ठीक है ना। तो समुद्र समीर की ठंडी वायु का लाभ उठाने के लिए तटीय क्षेत्रों के भवनों खिड़कियाँ समुद्र की ओर बनाई जाती हैं। रात्रि में यह प्रक्रम ठीक विपरीत हो जाता। समुद्र का जल स्थल की अपेक्षा धीमी गति से ठंडा होता है, इसलिए स्थल की ओर से ठंडी वायु समुद्र की ओर बहती है, ठीक है ना। तो ये देखिए यहाँ पे चित्र दिया है, थल समीर यानी कि स्थल से यानी कि जल की तरफ, और ये यहाँ पे दिया है समुद्री समीर यानी कि ये समुद्र से जो है स्थल की ओर देखिए ठंडी हवा, ये देखिए ये एरो बना हुआ ऐसे ऐसे, ठीक है ना। इसको हम समुद्री समीर कहते हैं, ठीक है ना। समुद्र जो है ये ठंडा है और स्थल क्या है, गर्म है, ठीक है ना। तो दिन में क्या होता, स्थल की गर्म वायु ये समुद्र की तरफ, ठीक है ना, समुद्र की तरफ बहती है, ठीक। और रात्रि में समुद्र से वायु जो है वो स्थल की तरफ बहती है, इस तरीके से, ठीक है ना। समझ में आ गया। तो समुद्री समीर तथा थल समीर आपको हमने बता दिया, ठीक है ना। अब इसके आगे हम कल चर्चा करेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर स्थलीय समीर और समुद्री समीर नहीं समझ में आया है तो कृपया करके हमें बताइएगा, हम इसको पुनः समझा देंगे एक बार और हम कल आपको बता देते हैं, ठीक है ना। तब तक के लिए धन्यवाद। गृह कार्य सही समय पे करके आप लोग हमारे व्हाट्सएप नंबर पे अवश्य भेजिएगा।